नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे ही होगे मेरा नाम है दीपक वेलकम बैक टू दी चैनल दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कावसा की Z50 के 2021 मोडल के बारे में दोस्तों कावसा की ने Z50 के 2021 मोडल को इंटरनेशनल टूलर मार्केट में लौच कर दिया है इस बाइक को फर्स टाइम जापान में लौच किया गया है तो आज की वीडियो में बात करेंगे इस बाइक के प्राइज, फीचर्स, चेंजिस, सबी डिटेल्स के बारे में और दोस आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूच सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पे भी डियम कर सकते हो, बिना टाइम वेस्ट किये चलो यार स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, दोस्तों कावसा की ने रिसेंटली ही Z250 के 2021 मोडल को जपान में रिवील किया है, इस बाइक में चे काफी अच्छे हैं, डुवल टॉन कलर्स की में रिवाइक काफी अलिगेंट और मैचूर लग रही है, दोस्तों बेसिकली कावसा की की तरब से Z250 एक टिपिकल नेकेड स्पोर्ट स्पाइक है, कावसा की ने इस पाइक के 2021 मोडल में कलर्स और बोडी ग्राफिक्स को ही चें इस पाइक के अंदर असिस्ट एंड स्लिपर क्लच भी है, डिजाइन और स्टाइल के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों कावसा की की ये बाइक Z250 पे बेस्ट है, इस पाइक का डिजाइन और स्टाइल काफी हद तक Z250 से इंस्पाइर है, और दोस्तों प्राइस के बार है दोस्तों कावासा की नय जी 250 को Indian Tooler Market में काफ ही टाइम पहले ही discontinue कर दिया था तो अभी काफ़ी टाइम से ये बाइक Indian Tooler Market में नहीं है वैसे तो दोस्तों इंडिया के अंदर 250 सेग्मेंट की बाइक्स वाला मार्केट काफी अच्छे से ग्रो कर रहा है लेकिन Z250 एक ट्विन्स लेंडर वाली 250 सेग्मेंट की बाइक है जिसकी बज़े से इस बाइक का प्राइज भी थोड़ा सा ज्यादा है और अगर ये बाइक की Z250 ट्रेलिस फ्रेम भी बेस्ट है इस बाइक के अंदर 41 mm के कन्वेंशनल टाइप के टेलिसकोपिक फंट फोक्स है रियर में अड्जस्टिबल मोनोशोक सस्पेंशन है फ्रेंट में 310 mm की फ्रेंट डिस्क है 220 mm की रियर डिस्क ब्रेक है विद स्टेंडर डूल चैनल ABS, टायर्स के बारे में वर बात करें तो इस बाइक में 110 section का फ्रंट टायर है, 140 section का रियर टायर है दोसों इंडिया के इंडर कासकी Z250 का लाँछोना बिल्कुल भी कनफर्म नहीं है क्योंकि इंडिया के इंदर पहले से ही कासकी Z400 है और अभी कवसाके ने उस पाइक को discontinue कर रखा है क्योंकि जल्दी ही उस पाइक का BS6 model इंडियान टूलर मार्केट में launch होने वाला है तो दोस्तों इंडिया के अंदर हमें Z250 नहीं बलकि Z400 देखने को मिलेगी जिसके अंदर 399cc parallel twin cylinder liquid cooled fuel injected DOHC engine है और उस पाइक के maximum power है 49 PS, maximum torque है 38 Nm with 6 speed transmission और उस पाइक के अंदर भी assist and slipper clutch है दोस्तों Z400 में भी आपको front और rear में disc brake देखने को मिलेंगे with standard dual channel EBS और उस पाइक के अंदर भी full LED headlight है, LED tail light है, fully digital instrument console है लेकिन दोस्तों कावसा की Z400 के BS6 model के अंदर हमें वहीं same conventional type के telescopic front fox देखने को मिलेंगे rear में adjustable monoshock suspension होगा और उस पाइक का expected action room price है 4 lakh से लेके 4,50,000 और दोस्तों कावसा की Z400 के BS6 model को December में भी launch कर सकती है और 2021 के starting में भी launch कर सकती है क्योंकि अभी तक इस bike के launch के बारे में कोई भी official update नहीं है कावसा की ने अभी तक कोई भी official announcement नहीं की है तो दोस्तों इंडिया के अंदर हमें Z250 नहीं देखने को मिलेगी क्योंकि कावसा के इंडिया के इंदर Z400 के BS6 model को launch करेगी सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आई होपी वीडिया आपको पसंद आई होगी अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको उच्छा लगा हो तो like जरू कर देना और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कर रखा है तो subscribe कर लो मिलते हैं अगली वीडियो में तिल राइट सेव फ्राइट सेव